बिग बॉस के घर के अंदर आखिरकार कौन से सदस्य हुए हैं Nominate? इस बार के नॉमिनेशन टास्क में दिया गया है अंकित को एक स्पेशल पावर, जिसके बाद जो है अब ये पूरा नॉमिनेशन टास्क काफ़ी इंटरेस्टिंग हो गया है। कौन से सदस्य हैं जो इस हफ्ते के लिए Nominate हुए हैं, क्या लग रहा है प्रोमो से, तो हम आपको बताएंगे TV Dhamaka पर। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। आप जानते ही हैं कि इस बार का नॉमिनेशन टास्क जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग है और इस बार जो है घर के अंदर लगता तो यही है कि टीना शालीन बच नहीं पाए। हालांकि ये लोग लगातार एड़ी चोटी का जोर लगा रहे थे कि नॉमिनेशन से ये बच जाए, लेकिन अब जिस तरीके से प्रोमो सामने आया है उससे एक बात तो साफ है कि टीना और शालीन जो है वो Nominate हो चुके हैं। तो प्रियंका और साजिद खान पहले से ही सेफ हैं। अगर हम बात करें अर्चना की, अर्चना ने टीना को Nominate किया है, Sumbul ने शालीन को, शालीन ने Sumbul को, शिव ने टीना को, निमृत ने भी टीना को ही Nominate किया है। जहां तक बात है एमसी स्टैन और अब्दू की, यहां से भी खबर आ रही है कि इन लोगों ने भी टीना को ही Nominate किया है। लेकिन जहां तक बात है साजिद खान की, साजिद खान ने किया है Nominate Sumbul को। तो एक बात तो तय है कि इस हफ्ते जो नाम सामने आ रहे हैं नॉमिनेशन को लेकर, उससे यही लगता है कि टीना, शालीन, Sumbul और एमसी स्टैन जो है वो तो पहले से ही नॉमिनेटेड थे। ये चार सदस्य Nominate हुए हैं। हालांकि कंफर्मेशन के लिए थोड़ा इंतज़ार करना होगा, लेकिन जो फिलहाल प्रोमो के बाद खबर आ रही है वो तो यही कहती हैं कि घर में ये चार सदस्य Nominate हुए। आपको क्या लगता है कि कौन सा सदस्य हो सकता है बेघर? कमेंट करके ज़रूर बताएं।